नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सबको हाई बीपी के समस्याओं के घरेलू निवारण के बारे में बताने जा रहा हूँ। बीपी की समस्या आज हमारे देश में एक बहुत ही आम बीमारी हो चुकी है। इसमें ना ही सिर्फ बुजुर्ग बल्कि युवा वर्ग भी इसकी चपेट में आते जा रहे हैं। इसका मुख्य कारण हमारी युवा वर्ग का खान पान और जीवन जीने की शैली सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है। तो चलिए दोस्तों, पहले आज हम उन मुख्य कारणों के बारे में बता दें जिससे ये हाई बीपी की बीमारी जल्द हो जाती है, खासकर हमारे युवा लोगों को। तो पहला कारण तो हमारी खान पान में फास्ट फूड का चलन है, जिसकी वजह से बीपी की समस्या जल्द होती है। दूसरा कारण शारीरिक कार्य बहुत कम करना, जैसे बैठे बैठे करना या ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे लोगों पर डिपेंड होकर काम करवाना, मतलब नौकर से काम करवाना, खुद ना करना, व्यायाम ना करना, बहुत गुस्सा करना इत्यादि। तो हाई बीपी के इलाज के कुछ घरेलू उपाय अब मैं आपके सामने बताने जा रहा हूँ। पहला उपाय है, सबसे पहले अगर हो सके तो सुबह उठकर व्यायाम करें। सुबह बासी मुँह एक गिलास में आधा नींबू मिलाकर पानी हल्का गुनगुना करके पीना चाहिए रोज़ाना। हाई बीपी के रोगी को रोज़ दो लहसुन कच्चा पीसकर खाना चाहिए खाली पेट, उसके बाद पानी पी लें। तनाव से मुक्त रहें, बात बात पर गुस्सा बिल्कुल ना करें। भोजन में या किसी भी खाने की चीज़ में नमक की मात्रा कम करें। तैलीय या चिकनी चीज़ों का सेवन करने से बचें, मतलब ऐसी चीज़ों को कम खाएँ या ना खाएँ जो तली हुई या बहुत तेल से बनी हुई हो। दूध में हल्दी और दालचीनी का मिलाकर पीने से भी फ़ायदा होता है। और सबसे अंत में मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि इन सब नुस्खों को अपनाने से पहले एक बार आप अपने चिकित्सक से ज़रूर संपर्क करें। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।